और वह योग भाव और द्रव्य की अपेक्षा दो प्रकार का है। और उसमें भी निमित्त आदि मिलते हैं तो तीन प्रकार का और पंद्रह प्रकार का हो जाता है। मनोयोग, वचन योग और काय योग। चार मन के भेद होते हैं, चार वचन के होते हैं और सात काय योग होते हैं। तो इस प्रकार से यह पंद्रह प्रकार का योग हुआ करता है। उसमें भी शुभ योग और अशुभ योग दो प्रकार का हुआ करता है। शुभ कार्यों के निमित्त से जो कार्य हम करते हैं उसमें शुभ योग पुण्यास्त्रव का बंध हुआ करता है और उसके विपरीत जो अशुभ परिणाम आदि के द्वारा जो निमित्त हम जुटाते हैं या करते हैं, उन अशुभ परिणामों के द्वारा अशुभ का बंध होता है, पापाश्रय हुआ करता है। तो बात करते हैं शुभ योग की। शुभ योग में तो हम कार्य किया करते हैं, पर उस प्रकार का हमें फल नहीं मिला करता, तो उसका क्या कारण है? तो कारण केवल यही हुआ करता है कि काम तो हम करते हैं शुभ योग का, लेकिन उसमें जो मन, वचन और काय तीनों की एक रूपता होना चाहिए, वो नहीं हो पाती है। अगर मन सही है तो वचन और काय का स्खलन हो जाता है। कहीं वचन सही है तो मन और काय का स्खलन हो जाता है, और कहीं मन वचन दोनों सही हैं तो काय स्खलित हो जाती है, और काय के द्वारा करते हैं तो मन या वचन स्खलित हो जाते हैं। तीनों को एकाग्र करने का नाम मन वचन योग की एक रूपता जहाँ लग जाती है, वहाँ पर पुण्य का आश्रय हुए बिना नहीं रहा करता है। सत्य बोलना ये शुभ योग है। बहुत पुण्य के उदय से वचन योग हमें प्राप्त हुआ है, क्योंकि एक इंद्रिय में तो वचन योग होता नहीं, दो इंद्रिय से संगी पंचेंद्रिय तक वचन योग हुआ करता है। उसमें भी दो इंद्रिय, तीन इंद्रिय, चार इंद्रिय, असंगी पंचेंद्रिय, इनका वचन योग किस प्रकार का है हम आप समझ नहीं पाते हैं। केवल मनुष्य जिनको हे उपादेय और अच्छे बुरे का ज्ञान, अच्छी सोच और अच्छा कार्य करने का यह सौभाग्य प्राप्त हुआ, उसमें भी हम अपने मन वचन काय की कुटिलता के द्वारा और काय के द्वारा इस प्रकार का दुष्कृत्य कर जाते हैं कि केवल पाप आश्रय हुए बिना नहीं रहता है। आज वह माँ प्रतिदिन की भांति अपने बच्चे को अपना अमृतपान कराकर और अपने भोजन की खोज में घर से बाहर चली जाती है। आज चूँकि भोजन प्राप्त करने में उसको बहुत समय लग गया, बहुत दूर तक निकल गई थी, वापस होते में, वापस आते समय शाम हो जाती है और जो प्रतिदिन का समय हुआ करता था वापसी का, उसमें वह बहुत देर हो जाती है। फिर भी वह जल्दी जल्दी उन थके हुए कदमों को आगे बढ़ाती है ताकि समय से अपने बच्चे के पास पहुंच जाऊं। सुबह तो उसको अमृत पान कराया था, दिन भर का वह भूखा होगा, मैं जल्दी से उसके पास पहुंचूं और उस बच्चे की भूख को मिटा दूं। माँ इस प्रकार का भाव लेकर दिन भर की थकी हुई अपने उन थके हुए कदमों को जल्दी जल्दी अपने उपाश्रय की ओर कदम बढ़ा रही थी। आज अपने संगी साथियों से वह बिछड़ गई थी, अकेली उस रास्ते पर बड़ी तीव्र गति से चली जा रही थी कि अचानक रास्ते में किसी और से मुलाकात हो जाती है। उसको देखते ही वह माँ सहम जाती है और सोचती है कि अब मेरे प्राण नहीं बचेंगे, मैं अकेली और ये जंगल का राजा वनराज है, यह मुझे मारकर खा जाएगा। और जैसे ही वह वनराज उस माँ के पास आता है तो माँ कहती है कि मैं जानती हूँ वनराज, आप मेरे द्वारा ही अपनी क्षुधा की पूर्ति करेंगे, पर मैं आपसे निवेदन करती हूँ कि मुझे कुछ समय का दान दे दो ताकि मैं अपने बच्चे के पास जाकर उसकी क्षुधा को मिटाऊं, फिर आपके पास आ जाऊंगी, फिर आप अपनी क्षुधा को मिटा लेना।
वनराज कहता है कि वो कोई दूसरा ही मूर्ख व्यक्ति होगा जो अपने हाथ में आए हुए वस्तु को छोड़ दे और वापस जाने के बाद क्या भरोसा आप लौट के आए या ना आई। तो माँ कहती है कि मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ, मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ, अपने बच्चे की खातिर मैं उसको अपना अमृतपान करा के उसकी भूख मिटा के आ जाऊंगी और आपको मेरे इस सत्य वचन पर विश्वास करना ही होगा। बहुत अनुनय विनय करने के पश्चात वनराज उसकी बात को मान लेता है और वह माँ दुखी मन से, वैसे तो देर हो चुकी है, वनराज के कारण और देर हो गई, मेरा बच्चा भूख से व्याकुल हो रहा होगा, और वह घर की ओर चली जाती है। वहाँ घर पर भी वह बेटा सोचता है कि आसपास की सारी माएँ तो आ चुकी हैं, सारे घर में कोलाहल भी सुनाई दे रहा है, पर मेरी माँ अभी तक क्यों नहीं आई। बार बार दरवाजे पर अपनी नज़रों को लगाता है, देखता है। अचानक दूर से उसको माँ आती हुई दिख जाती है तो वह उछलने लगता है और जैसे ही माँ पास आती है वह और जोर से उछलने लगता है कि अब मेरी माँ मेरे पास आ गई। दिन भर का भूखा प्यासा वह बच्चा माँ को देखते ही उछलने लगता है। माँ आती है और बच्चे के पास खड़ी हो जाती है। बच्चा देखकर प्रसन्नता से भर जाता है और जैसे ही अमृतपान करने को होता है तो उसकी नज़र माँ के चेहरे पर जाती है। आज माँ का वह दुलार, माँ का वह लाड़ पहले की अपेक्षा जैसा, पहले जैसा नहीं है। आज कुछ बात हो गई, माँ इतनी चिंतित दिख रही है। बेटा तुरंत माँ के भावों को पहचान जाता है। गोद का बच्चा भी जब माँ अगर खुशी खुशी बच्चे को अपना अमृतपान ना कराए, ना थपथपी लगाए, तो बच्चा भी बार बार उसके मुख की ओर देखता है कि माँ आज कुछ दुखी है, कुछ चिंतित है, या खुशी खुशी मुझे अपनी क्षुधा का निवारण करा रही है। वह बच्चा भी माँ के चेहरे को देखता है। आज उसका मन भी भूख से तो व्याकुल था, पर उस भूख को मिटाने में नहीं लग रहा, क्योंकि माँ चिंतित है, दुखी है। बार बार माँ से पूछता है, माँ कहती है मुझे और भी काम है, मुझे वापस जाना है, पहले आप अपनी भूख मिटा लो। पर बेटा कहता है कि भूख बाद में मिटेगी, पहले उस दुख का कारण क्या है पहले वो बताओ। माँ बताना तो नहीं चाहती थी, लेकिन बेटे के बार बार आग्रह करने पर माँ उसको बताती है, रास्ते का सारा हाल सुनाती है। तो बेटा भी कहता है कि माँ आपके साथ मैं भी चलूँगा। माँ कहती है कि तुम बहुत छोटे हो अभी और मुझे तो वनराज के पास जाना है, पर मुझे छोड़ेगा नहीं, आप वहाँ अकेले रहोगे, क्या करोगे, आप देख नहीं पाओगे मुझे, इसलिए यहीं रहो। लेकिन बच्चा माँ की जिद के आगे छोड़ देता है, साथ में जाता है। माँ बच्चे की जिद के आगे झुक जाती और अपने साथ में लेकर वनराज के पास पहुंच जाती है। वनराज भी देखता है कि गाय आ रही है, माँ ने अपना वचन निभाया है, वह आ रही है, लेकिन उसके साथ तो और कोई भी है। ठीक है, एक से भले दो, अकेला गाय नहीं, गाय के साथ साथ उसके बच्चे को भी खाकर आज मैं अपनी क्षुधा का निवारण करूंगा। ऐसा वह सोचकर प्रसन्न होता है कि जैसे ही गाय उसके सम्मुख आती है और कहती है, वनराज मैं आपके सम्मुख प्रस्तुत हूँ, मैंने अपने वचन को निभाया, अब आप जो करना चाहते हो कर सकते हैं। गाय के इतना कहने पर बच्चा तुरंत आगे आता है, कहता है कि बेटे के होते माँ को हाथ मत लगाना, पहले मुझे खाना, बाद में माँ को। माँ तुरंत आगे आती है, सिर से बच्चे को पीछे करती है, तुरंत वनराज से कहती है कि बेटा है, नादान है, उसके कहे पर ध्यान मत देना, पहले आप अपना काम कर सकते हैं। बेटा पुनः आगे आता है। इस प्रकार आगे पीछे आगे पीछे करते करते जब बहुत देर हो जाती है, सह निर्णय नहीं कर पाता है वह वनराज कि मैं पहले किसको मारूं, किसको खाऊं, और दोनों का आपसी प्रेम वात्सल्य देखकर उस शेर की भी आंखें, उस वनराज की आंखें भी नम हो जाती हैं और मात्र सत्य वचन के आधार पर उसकी सत्यनिष्ठा को देखकर वह वनराज भी उन दोनों को प्राणों का दान दे देता है, नहीं मारता है और कह देता है आप घर वापस चले जाएं। यह है उस सत्य के प्रति निष्ठा जिसके द्वारा हम पाप से भी बच जाते हैं और पुण्य को भी कमा लेते हैं। दूसरी तरफ अशुभ परिणाम भी हुआ करते हैं, उसमें अशुभ का भी बंध हम कर सकते हैं। विस्तार ना करते हुए उसका भी एक दृष्टांत आपके सामने रख रहा हूँ और यही बिल्कुल सत्य घटना है। जिस माँ की कहानी मैं दे-, आपको दे रहा हूँ, वो माँ हो सकता है चूँकि पूर्व पर्याय में मिली थी, देखा था उसको, अब बरसों हो गए, अब वो है या नहीं, पर ये रायपुर रेलवे स्टेशन की घटना है। उस माँ का एक ही बेटा था। माँ ने उसे अपने बहुत ही सपने के द्वारा पाला पोसा बड़ा किया था और अपने पेट को काटकर उस बच्चे को पढ़ाया लिखाया और उसके मन के अनुरूप उसको सारी सुख सुविधाएँ जो वो दे सकती थी उनको दिलाई। एक दिन वह बेटा पढ़ाई करके और दूसरी जगह काम करने के उद्देश्य से बाहर जाता है, दूसरे नगर में रहता है, कुछ अपना कमाता है, माँ का भी ध्यान रखता है। अचानक वहाँ पर उसके जीवन में किसी तीसरे व्यक्ति का प्रवेश हो जाता है। दोनों साथ में रहते काम करते हैं, माँ को तो पता नहीं। अब वह पहले जो माँ के पास आता था, बात किया करता था, सुख दुख में उसकी सहयोगी बना करता था, अब वो महीने में एक या दो दिन ही आने को होता है। पूछने पर माँ को बताता है कि काम बहुत रहता है और आ नहीं सकता हूँ, अब मुझे यहाँ से बाहर भी जाना है, कंपनी मुझे बाहर भेज रही, विदेश में जाना है और वहाँ रह के काम करना है। तो माँ कहती है कि दोनों प्राणी हैं, दोनों कमा लेते हैं, भोजन भी अपना यहाँ पर्याप्त हो जाता है, फिर बाहर जाने की आवश्यकता क्या है। पर बेटा नहीं मानता, उसको तो कुछ और ही सपने दिखते हैं। वह माँ को छोड़कर विदेश यात्रा पर चला जाता है, वहीं रहता है, वहीं काम भी करता है और वहीं पर अपने जीवन के लिए जो सुखद सपने देखे थे उनकी पूर्ति करने के लिए वहीं रुक जाता है। वर्षों हो जाते हैं माँ को उसकी याद में। फिर एक दिन उसका पता मिलता है। माँ उस पते को रखकर एक दिन उसको फ़ोन लगवाती है।
बेटा रात को नींद में उठ जाता है, फ़ोन रिसीव करता है तो माँ की आवाज़ आती है। जिस माँ ने बरसों से बेटे को देखा नहीं, उसकी आवाज़ सुन लूँ, उसी में वह संतोष को प्राप्त हो जाती है। ऐसा सोचकर उस माँ ने अपने बेटे को वो संपर्क किया। बेटा चूँकि नींद में था, नींद खराब हो जाती है, वह फ़ोन पर माँ को चिल्लाता है कि मैंने तो आज तक आपसे कोई संपर्क नहीं किया, आपने आधी रात के वक्त मेरी नींद क्यों खराब कर दी? माँ कहती है, वर्षों हो गए, आज आपका जन्मदिन है बेटा, आपको आशीर्वाद देने के लिए मैंने ये संपर्क किया था। बेटा झल्लाता है, नींद खराब करने का उलाहना देता है और फ़ोन को रखकर पुनः सो जाता है। माँ सोचती है कि बेटा आज तो आपकी एक रात की नींद खराब हुई, लेकिन जिस समय आप कोख में थे, जिस समय आपने जन्म लिया, आप बचपन थे, उस समय आपने मेरी कितनी नींद खराब की, उनकी गिनती, उनका हिसाब कौन रख। माँ चुपचाप बेटे के उलाहना को सुनकर और अपने पूर्वकृत कुछ कर्म का उदय मानकर शांत हो जाती है। कुछ समय पश्चात बेटा माँ के पास वापस आता है और माँ से कहता है कि माँ, मैं अपने साथ आपको ले जाने आया हूँ। माँ मना करती है कि जिस घर में मैं डोली में आई थी उसमें अर्थी से ही बाहर जाऊंगी, बाहर जाने का मेरा ऐसा कोई भाव भी नहीं है, लेकिन आप मुझे वहाँ ले जाना चाहते जहाँ ना कोई सगा संबंधी परिवार मित्र हितैषी कोई नहीं, मैं वहाँ अकेली रह के क्या करूँगी, आप अपने काम में रहेंगी। पर बेटा नहीं मानता और बहुत जिद करके माँ को मनाता है और जब माँ मान जाती है तो कुछ कागज़ लाता है और माँ के हस्ताक्षर करवाता है। माँ कहती है कागज़ किसके हैं और क्या लिखा है? बोले माँ आपको साथ में ले जाना है और यहाँ से विदेश जाने के लिए कुछ कागजी कार्रवाई करना पड़ती है और यहाँ विदेश जाने के लिए वीज़ा लगता है, इसमें आपके वो पूरा कागजी कार्रवाई करने के लिए आपके हस्ताक्षर भी चाहिए ताकि आपका वीज़ा बने और आप हमारे साथ चले जाएं। माँ बेटे की बातों में आ जाती है, प्रसन्न होती है कि देर ही सही बेटे को अकल तो आई, माँ को लेके जा रहा है।
माँ इसी सुख के सपने देखती हुई भोजन बनाने में लगती है बेटे के लिए, और बेटा चला जाता है कि माँ मैं कुछ समय पश्चात आता हूँ, आपको अपने साथ ले जाऊँगा। बेटे को गए सुबह से शाम हो जाती है, माँ भूखी बैठी है, भोजन भी तैयार है, पर अभी ना बेटे का पता है ना भोजन माँ बेटे के बगैर कर सकती है। एक दिन हुआ, दो दिन हुआ, अभी तक बेटे का कुछ पता नहीं। बहुत कुछ पड़ोसियों से, सगे संबंधियों से पता किया, कहीं कुछ पता नहीं चला। पाँच दिन बाद कुछ व्यक्ति आते हैं और उस माँ से कहते हैं कि आपको यह मकान खाली करना है। माँ कहती, मेरे बेटे को आना है, मुझे वो ले जाएगा, मकान कैसे खाली करूं, मकान तो मेरा है। बोले मकान आपका नहीं, आपका बेटा इस मकान को बेचकर चला गया है। इतना सुनते ही माँ अपने होश खो देती है। जिस घर में मैं दुल्हन बनकर आई थी, माँ बनी, परिवार था, सब चले गए, एक बेटा भी था, उसने भी ऐसा धोखा दे दिया। संसार की इस असारता को धिक्कारती है, उस मोह को धिक्कारती है, उस असत्य को धिक्कारती है कि बेटे ने मेरे साथ छल किया, मायाचारी की। कहा तो था कि मुझे कागजी कार्रवाई करनी है, आपका वीज़ा बनवाना है, वह कागजी कार्रवाई और कुछ नहीं, उसी मकान की, उसी ज़मीन के रजिस्ट्री के पेपर थे जिस पर वो हस्ताक्षर करा के और माँ की सारी संपत्ति को बेचकर सारा माल लेकर चला गया। माँ किसके भरोसे रहे? ऐसे अशुभ परिणामों के द्वारा अशुभ का भी बंध हुआ, पापाश्रव भी हुआ। ये शुभ और अशुभ के बीच में हमारा मन, वचन और काय, इन तीनों की योग्यता, इन तीनों की एक रूपता बनी रहे तो हमारा कार्य करना सार्थक होगा। उसमें भी शुभ परिणाम हो, ना कि अशुभ परिणाम हो। शुभ परिणामों के द्वारा ही शुभ का बंध हुआ करता है और शुभ आश्रव के द्वारा ही हम अपने धर्म ध्यान को निर्बाध रूप से कर सकते हैं और आगे चलकर व्रती महाव्रती बनकर अपने कर्मों का क्षय करते हैं। ऐसी मंगल भाव के साथ अहिंसा परमो धर्म की बोधि समाधि परिणाम शुद्धि स्वात्म उपलब्धि शिवशौक सिद्धि चिंतामणिम चिंतित वस्तु गाने त्वाम वंदमानस्य ममास्तुते।